आपने पढ़ रखा होगा कि x to the power zero one के इक्वल होता है, यानी कि अगर हम बात करें four to the power zero तो क्या होगा, वन के इक्वल होगा। अगर हम बात करें minus four to the power zero तो ये भी वन के इक्वल होगा। अगर हम बात करें two by three power zero ये भी वन के इक्वल होगा। अगर हम बात करें minus two by three power zero ये भी वन के इक्वल होगा। अगर हम बात करें square root two to the power zero ये भी वन के इक्वल होगा। लेकिन क्या आपको पता है कि आखिर ऐसा क्यों होता है, x to the power zero one के इक्वल क्यों होता है? आज हम लोग इस वीडियो में सीखने वाले हैं। पावर एंड एक्सपोनेंट में एक रूल होता है कि अगर x to the power m हो divided by x to the power n हो तो इसको हम लोग लिख सकते हैं x to the power m minus n। अब देखिए, अगर इसी में m और n दोनों इक्वल हो जाए, when m is equal to n, अगर m और n दोनों इक्वल हो जाते हैं तब हम लोग n की जगह पर m लिख सकते हैं। तो देखिए, इसके बाद यहाँ से हम लोग क्या लिखेंगे, जहाँ जहाँ n है वहाँ वहाँ हम लोग m लिख सकते हैं। तो क्या हो जाएगा, x to the power m divided by x to the power m is equal to x to the power m minus m। अब यहाँ पर x to the power m और x to the power m cancel हो जाएगा और कैंसिल होके बचेगा वन, और इस साइड हो जाएगा x to the power m minus m, m minus m हो जाएगा जीरो के इक्वल, यानी कि x to the power zero, यानी कि यहाँ से हमको मिल गया x to the power zero one के इक्वल। लेकिन इसमें एक अपवाद है कि zero to the power zero one के इक्वल नहीं होता है। जीरो के अलावा अदर कोई नंबर होगा और उसका पावर जीरो होगा तो वन के इक्वल जरूर होगा, लेकिन zero to the power zero one के इक्वल नहीं होता है। तो आखिर zero to the power zero होता क्या है, इसके बारे में हम लोग सीखते हैं। अभी हमने बात किया था पावर एंड एक्सपोनेंट के रूल से कि x to the power m divided by x to the power n क्या होता है, x to the power m minus n। और हमने ये भी बात किया था कि जब m और n दोनों इक्वल हो जाए तब हम लोग लिख सकते हैं x to the power m divided by x to the power m is equal to x to the power m minus m।
इसके बाद अगर मान लीजिए x की जगह जीरो हो, when x is equal to zero, तो क्या हो जाएगा इसके बाद? इसके बाद हो जाएगा zero to the power m divided by zero to the power m is equal to zero to the power m minus m क्या हो जाएगा? जीरो। अब लेफ्ट हैंड साइड में है zero to the power m divided by zero to the power m, जिसको हम लोग लिख सकते हैं zero by zero. Zero power something क्या होगा? जीरो। तो zero by zero is equal to zero power zero. अब देखिए यहाँ पर समस्या क्या है। यहाँ पर समस्या ये है कि हम लोग जीरो को जीरो से काट नहीं सकते। अगर हम लोग जीरो को जीरो से काट सकते तो ये हो जाता वन, तब हम लोग लिखते जीरो पावर जीरो वन के इक्वल। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है, हम लोग जीरो को जीरो से काट नहीं सकते। जीरो बाई जीरो क्या है, एक अनडिफाइंड नंबर है। आपको पता होगा कि जब भी डिनोमिनेटर में जीरो आ जाता है तो नंबर हो जाता है अनडिफाइंड। क्या हो जाएगा? नंबर हो जाएगा अनडिफाइंड। कभी भी किसी भी नंबर को हम लोग जीरो से डिवाइड नहीं कर सकते। तो यहाँ पर जीरो बाई जीरो अनडिफाइंड है। तो हम लोग फाइनली यहाँ से कैसे लिखेंगे, यहाँ पर हम लोग लिख देंगे zero by zero is equal to zero power zero, यानी कि इसके बाद क्या हो जाएगा, जीरो पावर जीरो क्या है, अनडिफाइंड है। ये क्या है, अनडिफाइंड, अनडिफाइंड, यानी कि जीरो पावर जीरो अनडिफाइंड है, मीनिंगलेस है।